हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चनल में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उत्तर परदेश राजी के कास गंजिला के बारे में तो दोस्तों वीडियोस को पूरा देखिएगा और अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा और दोस्तो कास गंजिला के बारे में जो भी जानकारी है वो हम आपको इस वीडियो में बताने की पूरी-पूरी कुशिश करेंगे और दोस्तो अगर आप अपने जिला के बारे में जानना चाते हैं तो हमें नीचे कोमेंट करकर जरूर बताएं तो कास गंजिला यह जिला भारत देश के उत्तर परदेश राज में इस्तित उत्तर परदेश के कुल 75 जिलों में से एक कास गंजिला के नाम से जाना जाता है कासगंज जिला उत्तर परदेश के उत्तर से पूरुभा की ओर बसा हुआ है जिस वज़ा से कासगंज जिला की सीमा उत्तर परदेश के बड़े बड़े जीरों से मिलती है इस जिले का हेड़कॉर्टर ओपिस कासगंज सहर में मौजूद है और कासगंज जिला अल्ली गड़ मंडल के अंतरगत आता है इस जिले का इतियास देखा जाए तो कासगंज पहले एड़ा जिले का एक बहुत ही महत्वपूर हिस्सा वुआ करता था लेकिन आज के मौजूदा समय में कासगंज को अलक करकर एक नया जिला बना दिया गया है बात करें कासगंज जिला के पुरोशी जिला के बारे में तो कासगंज जिला के पुरोशी जिले का नाम फारुकाबा जिला वह अल्ली गड़ जिला है वह एटा जिला कासिगन जिला में तीन तैसील 10 नगर निगम 11 पुलिस स्टेशन 17 बैंक 1 सरकारी अस्पताल और 715 गाओं में बटा हुआ है बात केने च्छतरफल की तो कासिगन जिले का कुल च्छतरफल 293 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और बात क्रेयाबादी की तो वर्ष 2011 के जन्डगाड़ना के अनुसार कासिगन जिला की कुल आबादी 14,36,790 जिसमें की पुरुस्कुई कुलचन संक्या 7,64,554 है यहां के 14,36,000 की आबादी में 6,72,000 मेला हैं कासिगन जिला के मुख नदी का नाम गंगा नदी है गंगा नदी के किनारे पर बसा या जिला उत्तर परदेश की राजधाने लखनव से महज 340 किलोमेटर तथा देश की राधाने देली से लगबग 261 किलोमेटर की दूरी पर बसा हुआ है सिच्छा की बात करे तो इस जिला में कैई से छोटे बड़े स्कूल वा कॉलेज हैं जिसके माध्यम से यहां के बच्चे अच्छी तरह से सिच्छा प्राप्त कर सकते हैं वैसे इस जिले की साचर्टादर 61% है यानि की यहां के आबादी के अनुसार 61% पर 37% लोग पढ़े लेके हैं जिसमें की पूरु सोव महिला दोनों सामिल है इस जिले के कुछ महत्तोपूर्ण स्कूल वा कॉलिस के नाम इस परकार हैं लोटस पब्लीक स्कूल कास गंज पब्लीक स्कूल एज्जेस पब्लीक स्कूल यह सभी इसी जिला में मौझूद हैं जो कि यहां के बच्चों को अच्छी तरह से सिच्छा परदान कराते हैं परेटन अस्थल की बात करें तो कास गंजिला खुबसूर्ती के खजानों से पूरी तरह से भरपूर वह मसूहर है यहां के परेटन अस्थल मिसुमार नदराई ब्रीज, हरिकी पोड़ी, घंटा घर, लच्मी गेट, आधिनामे से लोग काफी वाकिव हैं यहां पर परेटक घुम कर अनंद उठाते हैं रेलवे स्टेशन की बात करें तो कास गंज जिला के मुख रेलवे स्टेशन का नाम कास गंज रेलवे जंसन है इस जंसन में पाँच प्लेटफोर्म और आठ बटरी सामिल है और कास गंज जक्सान नौर्थ इस्टन रेलबे जोन के इज़त नगर डिवीजन के अंतरगत आता है दोस्तो कास गंज जिला के बारे में आपकी क्या राय है हमें नीचे कोमेंट करकर ज़रूर बताएं वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेर करें और चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें ताकि इसी तरह के और वीडियो आपको मिलती रहे धन्यवाद